कबीर ने कहा 600 वर्ष पहले कि तू कहता है कागद लेखी, मैं कहता हूँ आंखन देखी। कागज तो मैंने बहुत पढ़े नहीं, जीवन को देखा है। कानपुर में एक 24 साल का बच्चा फांसी लगा लेता है। वो ये ऑनलाइन जो खाना बुक होता है उसकी सप्लाई में लगा था, उसकी गाड़ी का चालान हो गया, गाड़ी सीज हो गई। कंपनी वाले ने कहा भाई गाड़ी सीज हो गई, अब तू जान, तेरा काम जान, अब तेरा मेरे यहाँ क्या उपयोग। उससे इस्तीफा लिखवा लिया। वो घर आया और पंखे से लटक गया। ये संकट है, ये संकट है। देश का एक बड़ा बच्चों का स्कूल है, पहली से नर्सरी से लेके और ये बारहवीं वाला तक, उसकी देश भर में ब्रांच में नाम नहीं लूँगा, नाम लेना ठीक नहीं मेरा। गाजियाबाद में उसकी एक मेन ब्रांच ने सात अध्यापक और चार क्लर्क अभी तीन रोज पहले निकाल दिए। बोले भाई हम नहीं रख सकते, जाओ। अब वो जो अध्यापक रहा है या अध्यापिका रही है, वो, वो साप्ताहिक बाजार में जाके भीख भी नहीं मांग सकते, वो रेड लाइट पर भी नहीं खड़े हो सकते कि दे अल्लाह के नाम। उनके आँसू कौन पूछेगा? क्या हम उनको भूल जाएँगे? क्या हम उनको कोरोना की त्रासदी का शिकार होने देंगे? समाज और सरकार पिता की भूमिका में होता है। मैं एक बात जरूर एक कड़वी टिप्पणी करूँगा, निजी क्षेत्र ने ईमानदारी से अपनी भूमिका का निर्वाह नहीं किया। प्रधानमंत्री ने कहा था कि मैं निजी क्षेत्र से आग्रह करूँगा, न किसी को निकालिएगा न तनख्वाह काटिएगा। इस बात का मान नहीं रखा गया। ये सच है, सच है, सच है। निकाले भी गए, तनख्वाहें भी कटी। ये रास्ता ठीक नहीं। हमारे टैक्स के पैसे से आपको पैकेज भी मिल रहे हैं, पचास हजार करोड़, पांच लाख करोड़, ये हमारा ही पैसा है ना आपकी फैक्ट्री चलाने के लिए। आप तो फार्म हाउस में रह रहे हैं, बीच वाले की गर्दन पर छुरी चला रहे हैं। ना प्रधानमंत्री की सुन रहे हैं, ना मुख्यमंत्री की सुन रहे हैं, ना समाज की सुन रहे हैं, ना लोकलाज देख रहे हैं, ना मानवता देख रहे हैं। यह दृश्य अच्छा नहीं भारत के लिए, अच्छा नहीं है। और पिता हो या परमात्मा, समदर्शी होता है।
दो संतान, किसी की तीन संतान हो, दो संतान की व्यवस्था हो जाए, एक की नहीं हो, बाप कैसे सोएगा? सरकार भी वही खड़ी है, समाज भी वही खड़ा है। वो लोग ज़्यादा सुविधाजनक स्थिति में होते हैं जो लोकलाज की समस्या से परे होते हैं। और जो लोग भारत के समाजशास्त्र को जानते हैं वो मेरी बात से शत प्रतिशत सहमत होंगे। भारत में अपर क्लास भी लो क्लास से परे है, और जो गरीब है वो तो खैर क्या लोकलाज माने, वो तो बेचारा जीवन ही जी रहा है एक संघर्ष के साथ। लोकलाज का सारा संकट है मध्य वर्ग के सिर पर। शॉल फटी भी होगी लेकिन सिर पर डालकर निकलना है, यह मध्य वर्ग की त्रासदी है। वो गमछा बाँध के नहीं घूम सकता, पेट पर पत्थर बाँध के सो जाएगा, लेकिन सड़क पर भीख नहीं मांग सकता। फिर क्या किया जाए? दो तीन चीजें मेरे जहन में आती हैं, जो ये चीजें कोई मेरे मौलिक उद्गार नहीं है, ये लोगों ने मुझसे जो इंटरेक्ट किया मैं उन्हीं पर कहता हूँ।
जी।
ऐसे मामलों की सख्ती के साथ सुनवाई हो जहाँ निजी क्षेत्र के लोगों ने इस मध्य वर्ग के अपने कर्मचारियों को अनावश्यक रूप से प्रताड़ित किया, निकाल दिया या उनकी तनख्वाहें काट ली। इसकी जाँच करा लीजिए। बड़े स्कूलों में तनख्वाहें 30 परसेंट चालीस परसेंट कट के मास्टर को मिल रही है कि नहीं मिल रही है? क्यों भाई फ़ीस पूरी ले रहे हो, गले में रस्सी डाले हो और मास्टर को पैसा नहीं दे रहे? ये सेल्फ फाइनेंसिंग वाले लोग कहाँ जाएँगे? ये एडेड कॉलेज के जो लोग हैं इनको तनख्वाहें कहाँ से मिलेंगी? क्या इनके पेट नहीं है? क्या इनके संतान नहीं है? क्या देश के स्तर पर हम ये रास्ता नहीं निकाल सकते? ईएमआई को टालना ठीक नहीं, वो उसमें तो कर्ज लेने वाले का ही नुकसान है। जब इकट्ठा देना पड़ेगा तो प्राण निकल जाएगा। मैं सुझाव देता हूँ, तीन महीने छह महीने जैसे आर्थिक स्थिति हो देश की, राज्य की, के लिए इनको ब्याज मुक्त कर दीजिए। मूल मत हटाइए, ब्याज मुक्त कर दीजिए। अरे लाखों करोड़ रुपया लेके बड़े बड़े लोग भाग गए एनपीए में, अभी तक उसका ढोल बज रहा है। इनके साथ क्या नाइंसाफी? ये जी जाएँगे, ये खड़े हो जाएँगे। और एक बात मैं मंत्री जी से कहूँगा,
जी।
दिनेश जी से मेरी बात हुई, डिप्टी चीफ मिनिस्टर जो एजुकेशन देख रहे हैं, उन्होंने कहा कि भाई स्कूलों पर सख्ती करेंगे, ये लूट नहीं चल सकती। कई जिलाधिकारियों ने अलग अलग आदेश निकाले, लेकिन सच्चाई ये है किसी पब्लिक स्कूल ने माना नहीं। वो लठ लेके पीछे पड़े हैं कि या तो पैसा जमा कराओ नहीं टीसी ले जाओ। सच्चाई आज की यही है। क्यों भाई? यहां पर सख्ती होनी चाहिए, जरूरत हो गिरफ्तारी करिए। राजा क्या मानने को तैयार नहीं, कोई हाई कोर्ट जा रहा, कोई सुप्रीम कोर्ट जा रहा। ये बड़ी पीड़ा के विषय है इनके लिए हमको सोचना होगा कि ये गरीब जिएगा कैसे।
जी।
और मैं फिर कहता हूं, भारत में अगर अर्थव्यवस्था का चक्का घूमना है तो सबसे महत्वपूर्ण अंग है मध्य वर्ग। हांगकांग से, हॉलैंड से, पोलैंड से, अमेरिका से, जर्मनी से कोई कंपनी यहां आएगी तो सिर्फ मध्य वर्ग को देखकर आएगी। इतना विशाल मध्य वर्ग दुनिया में किसी के पास नहीं। यही हमारी ताकत है। ये दिवाली होली पर जो देश की अर्थव्यवस्था का चक्का घूमता है, खासतौर पर दीपावली पर पूरी अर्थव्यवस्था में रौनक आ जाती है, वो मध्य वर्ग उसका मूल है, आधार है। मध्य वर्ग अगर सुरक्षित नहीं होगा, इसको ऐसे हम समझ लें, अपर क्लास को यहां से मानिए, लोअर क्लास को यहां से मानिए, बीच के हिस्से को मध्य वर्ग मान लीजिए। शरीर टिक नहीं सकता, शरीर रुक नहीं सकता अगर ये बीच का जो धड़ होता है ये सुरक्षित नहीं रहेगा। मध्य वर्ग धड़ है, इसकी चिंता हम समाज भी करें, शासन भी करे, सत्ता भी करे, सरकारें भी करें। धन्यवाद।